Assalamualaikum dear students, मैं हूँ डॉक्टर हाफिद रिफीक और मैं आपको वर्चुल लिंक पे कुछ आमदेद कहता हूँ आज हम क्वाइडियरिस का लेक्चर नमबर वन का पार्ट टू स्टार्ट करेंगे तो आई ये राज करते हैं आज हम लेक्चर नमबर वन का पार्ट टू स्टार्ट करेंगे यानि क्वाइडियरिस का पार्ट टू तो सबसे पहले आउटलाइन देखते हैं तो आउटलाइन हमने लास्ट आम जो डिसकस किये था पॉइंट वो भी मैं यहाँ पर इंक्लूड कर रहा हूँ नमबर वन onyaf definition of quadratics next is polynomial उसके बाद लान पॉइनोमियल और next are degree of a polynomial पॉइंट का बाद है coefficients of a polynomial फिरा quadratic expression या quadratic polynomial और last में आज हम discuss करेंगे quadratic function यह जो परपर कलर में points लिखे हुए हैं यह हम पहले discuss का रहे हैं इस वज़ा से आज इसको discuss नहीं करेंगे तो यह चार points आज हम discuss करेंगे तो सबसे पहले discuss करते हैं degree of a polynomial degree of a polynomial की हमें दरूरत क्यों पढ़ती है last time हमने यह पढ़ा था कि अगर किसी भी algebraic expression में variable की power non negative हो यानि positive integer हो या power 0 हो तो उसको हम polynomial कहेंगे लेकिन अगर power negative या fraction में होगी तो वो polynomial नहीं होगा तो अगर हमें बहुत से polynomial दिये गए हो तो हमने उनको आपस में distinguish करना हो कि वो एक उसे से differ कैसे करते हैं तो उन में से एक उनकी डिग्री है तो डिग्री से क्या मुराद है इसको example के तुरू discuss करते हैं देखें यह एक मैंने polynomial लिख रहा है polynomial इस वज़े से कह रहे हैं कि कोई भी power negative या fraction नहीं है तो यह एक polynomial है जिसमें चार terms है देखें x की power maximum 4 है यहाँ पर इसके बाद 3 है फिर 1 है और यहाँ पर variable शोनी किया हुआ और दूसी बात यह भी है कि यह polynomial standard form में लिखा हुआ है यानि descending order में लिखा हुआ है तो जब भी किसी polynomial की degree आपने determine करनी है तो आप उसको पहले standard form में लिख ले तो यह standard form में लिखा हुआ है तो variable की जो maximum power up और नोट कर ले वो यहाँ पर 4 है इस वज़े से इस polynomial की degree 4 है तो वो मैंने लिखती है और example discuss करते हैं यह एक और polynomial है जिसमें 4 terms हैं उपर भी 4 terms थी यहाँ पर भी 4 terms है लेकिन यहाँ पर देखें कि maximum power variable की 3 है तो यही इसकी degree consider होगी और यह जरूर देख लेना है कि यह standard form में लिखा हुआ है यह descending order में लिखा हुआ है क्योंकि power इसकी hard term के बाद कम होती चले जा रही है तो इस वज़े से इसकी degree जो हो 3 है तो next example लिखते हैं यह एक और polynomial है जो के polynomial in y है क्योंकि यहाँ पर variable y यूज हो रहा है यहाँ पर y के maximum power 3 है तो यही इसकी degree होगी its degree is 3 next example discuss करते हैं 2x squared minus 3x plus 9 यह भी standard form में यह descending order में लिखा हुआ है और variable की maximum power 2 है तो इस वज़े से इस polynomial की degree 2 होगी यह जो polynomial है जिसकी degree 2 हो उसको quadratic polynomial हम कहेंगे और यह जो quadratic का topic है ज्यादा तर हम quadratic polynomial यह इस से related जो expressions आएंगी उनसे deal करेंगे तो एक और example discuss करते हैं देखे 2x plus 5 तो यह भी एक polynomial है क्योंकि कहीं भी x की power negative या fraction नहीं है और यहां पर x की maximum power 1 है गर 1 power हो तो लिखते नहीं है तो इस वज़े से इसकी degree भी 1 होगी तो polynomial को आपस में distinguish करने के लिए एक उनकी degree होती है जो कि हमने यहां पर discuss कर ली है तो coefficients of a polynomial से क्या मुराद है और इसको कैसे note करते हैं और मैं इसको एक example के through discuss करता हूँ आपसे यह देखें यह एक मैंने example लिया 5x cube plus 4x squared minus 7x plus 6 यह भी standard form में यह descending order में लिखा हुआ है आप देखें x cube का यहां पर यह 5 से multiply हो रहा है x squared 4 से multiply हो रहा है x minus 7 से multiply हो रहा है और यहां पर x में नजर नहीं आ रहा जो के बाद में discuss करते हैं तो यह जो constants हैं 5, 4, minus 7, and 6 इनको coefficients कहते हैं किसी भी polynomial के तो अब हम इसको दरह लिख लेते हैं the constants 5, 4, minus 7, and 6 are the coefficients of the polynomial अब x के साथ जो है जो multiply हो रहे हैं coefficient कहा जा सकता है या इसके लिए कोई और नाम भी है तो पहले हम इस polynomial जो 5x q plus 4x squared minus 7x plus 6 है इसको किसी और तरह से लिखते हैं देखे 5x q plus 4x squared minus 7x plus 6 x raise to power 0 तो हमें यह पता है कि x raise to power 0 is equal to 1 होता है अगर किसी भी number की power 0 हो तो वो 1 के बराबर है variable भी हो उसकी power भी 0 हो तो 1 के बराबर है लेकिन अगर यह जो base x है जिसकी power होती है वो 0 नहीं होना चाहिए फिर वो 1 के बराबर नहीं होगा यह concept जब आप higher classes में पढ़ेंगे तो इस वज़ा से क्योंकि x raise to power 0 की value 1 होती इस वज़ा से हम इसको नहीं लिखते तो दुबारा से इसको simplify करके लिखते हैं अब यह बन जाएगा 5x cube plus 4x squared minus 7x plus 6 अब यह जो polynomial है इसमें जो यह सबसे पहली term है जो कि x cube है या कोई भी जो पहली term है अगर standing अगर वो standard form में लिखा हुआ है तो अब आप देखें अब आप देखें कि यह जो polynomial है वो standard form में लिखा हुआ है तो यह जो पहली term है इसको क्या कहेंगे यह जो अब हम देखते हैं कि यह जो polynomial है यह standard form में लिखा हुआ है तो इसकी जो पहली term है उसको क्या कहते हैं तो जो वो सबसे पहले वाली term हो, अगर वो standard form में लिखा हुआ है, तो इसको हम leading term कहते हैं, the term 5x cube is called the leading term, और यह जो last pay है, इसमें एक समय नगर नहीं आरा, 6 is free from any variable, it is called the constant term, तो इसको हम constant term कहते हैं, next हम discuss करते हैं quadratic expression, या quadratic polynomial, तो इसको discuss करते हैं, a polynomial of degree 2 is called a quadratic expression, और quadratic polynomial, इसकी example दरह discuss करते हैं, यह देखें, सबसरे पहले हैं, 3x squared plus 2x plus 1, इसमें x की maximum power 2 है, तो इस वज़ा से इसको quadratic polynomial जो quadratic expression कहेंगे, next है, 5y squared plus 2y minus 3, यह भी एक quadratic polynomial है, इस टर्म की वज़ा से, यह square term की वज़ा से, यह polynomial in y है, क्योंकि वेरियेबल y हो दोड़ा, आगे देखें, यह polynomial है, जो के दो term पे मुझतमिल है, लेकिन इसमें भी x squared वाली term है, इस वज़ा से यह भी quadratic polynomial है, next ज़रा देखें, x squared इसमें एक ही term है, तो यह भी quadratic polynomial है, next देखें, t squared plus 5t plus 6, यह भी quadratic polynomial है, t squared की वज़ा से, तो यह quadratic polynomial in t है, next हम discuss करते हैं, quadratic function, तो quadratic function किसको कहते हैं, तो पहले ज़रा लिखियू statement को देखते हैं, if we put a quadratic expression or polynomial equal to another variable such as y or z etc, for example, y is equal to x squared plus 5x plus 6, or z is equal to t squared plus 2t plus 1, then it becomes a quadratic function or a polynomial function of degree 2, यह नहीं कहने का मतलब यह है, कि अगर हमारे पास कोई quadratic polynomial हो, उसको किसी और variable के बराबर लिखते हैं, तो वो quadratic function बन जाएगा, quadratic polynomial नहीं रहेगा, यहां पर आवजरा देखें, यह भी एक quadratic polynomial था, जिसको z के बराबर लिखती है, और यह भी हमारे पास अब एक quadratic function आ गया है, तो यह जो left side पे लिखा हुआ है quadratic function, इसको देखते हैं, यहां पर variable x यूज हो रहा है, x को हम independent variable कहते हैं, और y को dependent variable कहते हैं, x को value assign करेंगे तो y हमारे पास आ जाएगा, जैनि y की values आ गए, इधर t को value assign करेंगे तो z की values आ जाएगी, यहां पर t independent variable है और z dependent variable है, तो यह जो है वो quadratic functions जो हैं, इनके बारे में भी हम next lecture में discuss करेंगे, आज के lecture को finish करते हैं, और next lecture में हम नए topic को discuss करेंगे, उमीद हैं, आपको lecture समझ में आया होगा, और अगर पसंद आये तो like कीजिए, और channel को subscribe कीजिए, thank you. क्यों एक जीए, यह हुची पूर क résebbe कीजिए, ऊविला लगूएफस्द लगूएऽ, इनके ने, तो जगर धूश बाचर वरादे अजाई जखूच प्कायोखवदीए, और मूरूएवदीए, और Bijक कीजिए